Hi friends, welcome back to my channel. बहुत ही शानदार ये रेसिपी होने वाला है और बहुत ही जल्दी और बहुत ही झटपट बन जाने वाला है। आप इसको अगर मेरे तरीके से बनाते हो तो बहुत ही आपका परफेक्ट बनेगा और बहुत ही अच्छा बनेगा। आप इसको कभी भी बना सकते हो, कोई भी ओकेजन पे बना सकते हो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, कैसे बनाना है देखते हैं फटाफट। तो यहाँ पे एक बर्तन ले लिया, कटोरा ले लिया, उसमें डाल देंगे बेसन। तो एक कप बेसन लेना है, मतलब एक कप का मैं बना रही हूँ तो एक कप बेसन लेना है। मैं मार्केट का बेसन ले हूँ और ये मोटा पतला कुछ भी नहीं, पतला ही लीजिएगा। और इसमें अभी मैं ली हूँ थ्री फोर्थ यानी थ्री फोर्थ कप दूध, लेकिन इसमें एक कप दूध लग जाता है। तो मैं एक कप लिख दी हूँ और बाद में उसको और डालूँगी। तो ये इसको पहले थोड़ा सा बेसन को मिक्स कर लीजिए और उसके बाद या तो छन्नी से छान के भी ले सकते हैं। उससे क्या होता है, लम्स वगैरह जो रहता है वो ख़त्म हो जाता है। और थोड़ा थोड़ा दूध दे करके, और दूध क्या है, नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है, ना गर्म है ना बिल्कुल ठंडा, नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है। और थोड़े थोड़े दूध दे करके इसको मिक्स करते जाइए। मिक्स मतलब एक ही बार में नहीं दीजिएगा, थोड़ा थोड़ा देकर मिक्स करेंगे तो लम्स भी नहीं होगा और अच्छा सा ये तैयार होगा। तो मैं थोड़ा थोड़ा ही दूध दे करके इसको मिक्स करते जा रही हूँ। तो देख सकते हैं मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और इसमें जैसे थ्री फोर्थ कप लिया था ना, और उसमें थोड़ा सा और यानी एक कप दूध लगा है और इसको मिक्स कर लेंगे। जैसे क्या होता है ना, कभी-कभी बेसन कम लगता है, ज़्यादा लगता है, बेसन के पर डिपेंड कभी करता है, तो एक दो चम्मच आगे पीछे हो तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इस तरह का बैटर होना चाहिए। देखिए इस तरह का बैटर होना चाहिए। तो आपको मैं बड़े चम्मच से भी दिखा दूंगी कि किस तरह का बैटर होना चाहिए। तो मैं देखिए इसको चम्मच से दिखा दे रही हूँ। देखिए ये यहाँ पे देख सकते हैं, और बहुत ही स्मूथ, और अगर स्मूथ नहीं भी है तो आप उसको मैं दिखाऊंगी क्या करना है। देखिए इस तरह का थिकनेस होना चाहिए, तब परफेक्ट ये बनेगा रेसिपी। तो चलिए इसको मैं निकाल लेती हूँ, क्योंकि थोड़ा सा भी वेस्ट क्यों करना, दूध में भी है मिक्स ये बेसन, और बेसन भी हेल्दी, दूध भी हेल्दी, सारा मैंने पोंछ करके रख लिया है और उसको छोड़ दिया है वहाँ पे। अब उसको कुछ देर रेस्ट करने देते हैं। एक पैन लिया है, अब पैन में वन थर्ड कप लिया है मिल्क पाउडर, कोई भी मिल्क पाउडर लीजिए, और वन थर्ड कप ही मिल्क लेना है और इसको पहले मिक्स कर लेना है। गैस को ऑन नहीं किया है मैंने, पहले मिक्स कर लीजिए। देखिए इस तरह से स्मूथ हो जाए, उसके बाद इसका गैस ऑन करेंगे। तो मैंने अब गैस को ऑन कर दिया है और उसके बाद इसको पकने दीजिए, मतलब इसको गैस को ऑन करके लो मीडियम फ्लेम पे रखिए। और उसके बाद थोड़ा सा वन टीस्पून के बराबर घी डाल दिया है और इसके बाद डाल करके मिक्स कर लीजिए। आप घी को पहले भी डाल करके और मिल्क पाउडर और दूध को डाल सकते हैं, उससे क्या होगा कि मतलब चिपकेगा भी नहीं और बहुत अच्छा सा मावा तैयार होगा, यानी खोवा, यानी बेसिकली इसका मावा तैयार करना। अगर आपके पास मतलब मावा है पहले से तो आपको इस तरह का तैयार नहीं करना मिल्क पाउडर मिल्क से। तो उसको निकाल लिया, साफ करके सेम पैन को ले लिया है और थ्री फोर्थ कप शुगर लिया है, यानी चीनी लिया है, और थ्री फोर्थ कप यानी जितना चीनी उतना ही पानी लेना है सेम क्वांटिटी में, और उसको डाल करके मतलब देखिए सारा मैं चीनी को घोल करके उसमें डाल दी हूँ और डाल करके मिक्स करते जाइए।
और इसके बाद मिक्स करके इसको पकाते जाइए। मतलब पकाना क्या है, चाशनी बनाना है। चाशनी कैसा बनाना है तो आगे मैं दिखाऊंगी कैसा चाशनी। इसमें थोड़े से केसर डाल दीजिए, अगर केसर है तो डालिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। इससे क्या होगा, थोड़ा सा कलर भी अच्छा आएगा और फ्लेवर भी अच्छा आएगा। अब देखिए इसको तो थोड़ा सा मिला लिया है केसर को, और उसके बाद क्या करती हूँ, इलायची पाउडर। अगर इलायची पाउडर नहीं है तो इलायची को दो तीन इलायची को कूट करके इसमें डाल सकते हो, या तो चीनी के साथ इलायची दो तीन डाल करके और ग्राइंडर जार में डाल करके ग्राइंड कर दीजिए और उसके बाद इसको डाल सकते हैं। मतलब जो चीनी डाले थे ना उसी के साथ ग्राइंड करके डालिए, मतलब पाउडर ही डालिए। अब इसको पका लिया है। अब देखिए यहाँ पे जैसे लगे ना कि तेल जैसा, यानी एक तार की चाशनी के पहले वाली जो चाशनी होती है ना, वही चाशनी इसको तैयार करना है, देखना है, मतलब गैस बंद कर देना है। तो पहले तो नहीं हुआ था, फिर मैं थोड़ा सा पकाई हूँ, अब लग रहा है, पहले थोड़ा सा पतला लग रहा था, अब बिल्कुल तेल तेल जैसा लग रहा है। अब इसको क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे और इसको अलग रख देंगे। तो मैंने गैस को बंद कर दिया, अलग छोड़ दिया। अब देखिए यहाँ पे क्योंकि इसको ये चाशनी बनने में तीन चार मिनट तो या पाँच मिनट भी लगा होगा, उतना देर इस ये फूला है। अब इसको थोड़ा सा और फेंट लीजिए, फेंटने से क्या होगा, अच्छा सा बनेगा। तो आप जितना फेंटेंगे, जैसे विस्कर है तो विस्कर से फेंटिए या स्पून से इस तरह से फेंट सकते हैं, हाथ से भी फेंट सकते हैं। तो देखिए इस तरह का होना चाहिए। आपको जैसे फूलने के बाद थोड़ा सा लग रहा होगा ना, गाढ़ा लग रहा है, तो एक, एक दो चम्मच मिला सकते हैं, लेकिन मेरा बिल्कुल परफेक्ट है। थोड़ा सा वन पिंच खाने वाला सोडा डाल दिया, ज़्यादा नहीं, वन पिंच खाने वाला सोडा डालिए और डाल करके मिला लीजिए। बस इसको अच्छे से मिक्स कर लिए। अब एक जब भी मिलाना है एक ही तरफ से मिलाना, नहीं एक तरफ के राइट साइड घुमाया फिर लेफ्ट साइड तो वो ख़राब हो जाएगा, एक ही साइड से घुमाना है। अब तो मिक्स कर लिया। अब देखिए यहाँ पे जो छन्नी होता है ना, पूड़ी छानने वाला छन जो होता है चम्मच छन्नी, वो उससे आप इस तरह का जो होल वाला रहता है उससे आप बना सकते हो। तो आप समझ ही गए हो कि क्या मैं बना रही हूँ। तो ये बना रही हूँ बूंदी। तो ये राजस्थान का मिल्क boondi का लड्डू होता है, वो मैं mithai बना रही हूँ। तो तेल को गरम किया है, अच्छा गरम होना चाहिए, और थोड़ा एक बूंद डाल करके देखा है तो देख सकते हैं बिल्कुल गोल और परफेक्ट बना। उसको पकने दीजिए। अब छन्नी के ऊपर इस तरह से डालिए। तो घर में अगर जैसे उस तरह का लड्डू बनाने वाला है, बूंदी बनाने वाला है, तो आप उसको ले सकते हैं। ये भी क्योंकि घर में तो इस तरह का सबके पास होता है। देखिए मैं न नीचे रख रही हूँ न ज़्यादा ऊपर रख रही हूँ। देख सकते हैं बूंदी को मैं डाल रही हूँ, बिल्कुल परफेक्ट और गोल गोल बूंदी बन रहे हैं, बन रहे हैं ना, बहुत ही अच्छा। जैसे मेरे तरीके से बनाओगे ना तो आप जैसे पानी के साथ बना रहे हो चाहे दूध के साथ बना रहे हो, जैसे राजस्थान का ये doodh laddu होता है, कहलाता है, बेसन का बनता है, वही मैं बना रही हूँ। तो इस तरह से रखोगे बनाओगे तो बहुत ही अच्छे से बनेगा और बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए इसको मैं आज जो बाकी बचा जैसे अब दे दिया तो बच गया, बेसन का बैटर लगा हुआ है, उसको पोंछ लीजिए, पोंछ करके इसको धो लीजिए, धो करके इसको कपड़े से पोंछ लीजिए। उसके बाद दोबारा आप बूंदी बना सकते हैं। उसमें लगा हुआ रहेगा तो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो मैं देखिए इसको चला रही हूँ उसी सेम उसे, क्योंकि एक ही पास मेरे पास था, उसी चम्मच से मैं छन्नी से निकाल रही हूँ। छन्नी को निकालने के बाद क्या करूँगी, थोड़ा से फिर से पानी से धो लूँगी, क्योंकि गर्म अगर रहा तो फिर वो ख़राब हो जाएगा, बूंदी चिपक जाएगा बैटर। तो देखिए कितना अच्छा गोल गोल बूंदी तैयार हुआ। छन्नी में छानने से क्या होता है ना, बाकी बच्चे जो तेल है उसी में निकल जाता है। तो मैंने छन्नी को क्या किया है ना, धो दिया है, धो करके ठंडा कर लिया था, उसको पोंछ लिया है। देखिए मैं नज़दीक से दिखा रही हूँ कैसे बूंद गिर रहा है, डॉट डॉट देख सकते हैं कितना अच्छा ये गिर रहा है, गिर रहा है ना। तो इस तरह से गिरना चाहिए, मतलब आप परफेक्ट मिक्सचर बनाइए, परफेक्ट इस तरह से जैसे जैसे मैं बताई हूँ ना, जितना लेना है आप सेम तरीके से लोगे बहुत अच्छा बनेगा। अब देखिए बीच में था क्या, उजला जैसा था, मतलब डार्क नहीं था, लाइट था, और ये मिल्क से डार्क हो जाता है। आप सोच रहे होंगे जल गया, नहीं, मिल्क के साथ ये बनाते हो ना, बेसन को मिक्स करते हो तो ये कलर डार्क हो जाता है। तो इस तरह से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद इसको आ, निकाल लीजिए छन्नी पे। और इसमें टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जैसे आपको लग रहा हो कि जल गया, नहीं नहीं, दूध के कारण ये कलर आ गया है, डार्क हो गया। अब देखिए सारे को मैंने सेम तरीके से बूंदी को बना लिया है। और जो देखिए मैं झटका दी हूँ ना थोड़ा बहुत, तो दो चार बूंदी लास्ट वाला, क्योंकि चिपक गया था, लास्ट हो चुका था बैटर, तो थोड़े से बड़े हो गए। अगर एक ही तरफ से रखे रहोगे तो सारा एक साइज का बनेगा। मेरे हस्बैंड राजस्थान से मिल्क का लड्डू लाए थे, तो मतलब बहुत, मतलब पहले तो मैं बोली कि मिल्क के लड्डू मत लाइए, तो जब लाए तो बहुत ही टेस्टी लगा, तो मैं सोची उसको बनाना तो बनता है। अब चाशनी में देखिए थोड़ा हल्का सा गर्म है और उसको गैस को लो फ्लेम पे ये रखी हूँ, मतलब अभी तो नहीं ऑन की हूँ, और उसको पहले मिक्स कर लेती हूँ, उसका लो फ्लेम पे इसको ऑन कर दूँगी। तो पहले मिक्स कर लीजिए, अब मिक्स करके एक दो मिनट के छोड़ दीजिए और उसके बाद क्या करिए, गैस को ऑन कर लीजिए। उसके बाद जब चा, चाशनी सारा सूख जाए तब उसको, तब इसके पहले क्या करती हूँ, एक स्पून से डेढ़ स्पून इसमें घी डाल देती हूँ, क्योंकि मैंने तेल में इसको फ्राई किया है, तो एक से डेढ़ स्पून इसमें घी डाल दीजिए। इससे क्या लगेगा कि बिल्कुल घी में बना हुआ, क्योंकि हलवाई लोग यही करते हैं, बोलते हैं घी का मिठाई है, घी का मिठाई, लेकिन घी का मिठाई रहता नहीं है, ये तेल में छाना हुआ, बहुत लोग बनाते भी हैं लेकिन बहुत लोग यही बोलते हैं। और देखिए इसको गैस को मैंने ऑन कर दिया और इस तरह से घी दोगे ना तो लगेगा ना कि बिल्कुल घी का मिठाई है, घी में तला हुआ। अब इसको सारा जो चाशनी है सुखा लीजिए। सुखाने से क्या होगा, बूंदी भी ये बिल्कुल हल्का हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा। और उसके बाद जब गैस बंद कर दिया मैंने, और उसके बाद मावा जो बनाया था वो मावा को इस तरह से चूर लीजिए। तो मैंने तो तोड़ करके डाला, आप कद्दूकस करके भी डालेंगे ना तो और ज़्यादा इजी तरीके से ये मिक्स हो जाएगा। इससे क्या होगा, मावा डालने से क्या होगा, बाइंड आएगा, बाइंडिंग आएगा तो बाइंड करने में, इस लड्डू बनाने में ईजी हो जाएगा। तो देखिए मैंने मिक्स कर दिया है। तो मेरी फ्रेंड एक राजस्थान की है, वो बोली कि तुम बैटर में अगर थोड़ी सी इलायची पाउडर डाल देते तो और भी अच्छा टेस्ट आता। तो मैं नेक्स्ट टाइम बनाऊंगी तो मैं बैटर में, या बना रहे हो तो आप बैटर में भी जो बेसन का बैटर बनाया ना उसमें भी थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दीजिएगा। अब देखिए सारा को मैंने मिक्स कर लिया है। अब एक बड़ा चम्मच लिया है, इस तरह से चम्मच से बनाओगे ना, कोई भी चम्मच से मेजर करके या कोई भी डब्बा का ढक्कन लेकर के, तो उससे क्या होगा, एक साइज का बनेगा आपका लड्डू। ये जो मिल्क लड्डू है, राजस्थान का फेमस milk ladoo, वो बनेगा। तो देखिए इस तरह से आप दबा दबा के लड्डू बना लीजिए। देखिए ये कितना सुंदर ये बना है, बाइंड भी हो चुका है बहुत अच्छा और टेस्ट तो लाजवाब लग रहा था। देखिए इसको मैंने रख लिया। इसे छोटा बनाना चाहते हैं तो इससे छोटा बना सकते हैं और इस तरह का बनाना चाहते हैं तो इस तरह से बनाइए। तो देखिए मैं क्या करती हूँ, इस तरह से मेजर करके बनाने से क्या होता है ना, सारा सेम साइज़ का बनता है। तो देखिए एक तो मैं डाल दी हूँ इस तरह से और उसके बाद इस तरह से दबा दबा के आप लड्डू बना लीजिए। और सेम तरीके से सारा लड्डू को मैं बना लेती हूँ सेम मेजरमेंट से और सेम इस देखिए कितना अच्छा लड्डू बन, बना चुके हैं, मतलब बन चुका है। और देखिए इसमें आप ड्राई फ्रूट्स भी मिक्स कर सकते हैं। तो मैं बिना ड्राई फ्रूट्स का बनाई हूँ, ऊपर से डेकोरेट करूँगी। तो देखिए सारा लड्डू को मैंने बना लिया है। तो एक कप बेसन से दस लड्डू इस तरह का बना है। ये लड्डू आप लोग कभी खाए हैं कि नहीं खाए खाए हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कैसा टेस्ट लगता है। अब देखिए इसके ऊपर मैंने बादाम का कतरन थोड़ा सा डाल दिया है, डेकोरेट कर दिया, आप छोड़ भी सकते हैं। तो देखिए ये लड्डू बिल्कुल अच्छा है, बहुत ही मतलब टेस्टी लगता है। आप इस तरह से मतलब बेसन का जो मिल्क लड्डू बनता है उसको बनाइए। आपको ये मिल्क लड्डू कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट नए रेसिपी के साथ। Thanks for watching.